Hello friends, welcome to learn services, this is RAMSONI. आज हम बात करेंगे फोर्टीन्थ CAGI ऑफ इंडिया के बारे में, भारत के चौदहवें नियंत्रक महालेखा परीक्षक। जानते हैं नियंत्रक महालेखा परीक्षक के पास क्या पावर होते हैं, क्या उनके पास Duties होती हैं और उनका कार्यकाल कितना होता है, अपॉइंटमेंट कैसे होता है, Removal कैसे होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे। One of the most important post of India, Bharat की सबसे महत्वपूर्ण पोस्ट। आइए बात करते हैं भारत के चौदहवें नियंत्रक महालेखा परीक्षक के बारे में। वेल, प्रेजेंटली देखा जाए तो ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है इस समय इंडिया में। और देखा जाए तो हमारे जो फॉर्मर जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे G C Murmu, इनको अभी हाल ही में CAGI की पोस्ट में बैठाया गया है, नियंत्रक महालेखा परीक्षक की पोस्ट में बैठाया गया है। और इन्होंने पहले राजीव महर्षि जो थे हमारे भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक, उनको रिप्लेस किया है। तो राजीव महर्षि का भी नाम आप याद रखें, ये इनके पहले थे। मतलब राजीव महर्षि की बात करें तो ये भारत के तेरहवें नियंत्रक महालेखा परीक्षक थे, तो इनको आप याद रखें। तो ये नए CAGI बने, CAGI को बोलते हैं कंप्ट्रोलर एंड जनरल ऑफ इंडिया। इनके पास काफ़ी महत्वपूर्ण पोस्ट होती है, काफ़ी महत्वपूर्ण इनके पास Duties होती हैं, काफ़ी सारे पावर होते हैं। आइए सभी पावर के बारे में बात करेंगे, किन की किन की ऑडिट करने का इनके पास पावर होता है, आइए सभी के बारे में जानते हैं। वेल, देखा जाए तो हमारे संविधान में एक इंडिपेंडेंट ऑफिस क्रिएट की गई है CAGI के रूप में, चैप्टर फाइव में और पार्ट फाइव में, तो ये आप याद रखें। वेल, देखा जाए तो आर्टिकल 148 से लेके 151 तक बात किया गया है CAGI के बारे में। वेल, जहां तक की बात करें आर्टिकल 148, आर्टिकल 148 प्रॉपरली बात करता है कि भारत में एक नियंत्रक महालेखा परीक्षक हुआ, there will be comptroller general of India in India. Second 149 जो है ये आर्टिकल बात करता है ड्यूटी ऑफ CAGI के बारे में। रिमेंबर दिस वन, ये बात करता है ड्यूटी ऑफ CAGI के बारे में, ये भी आप याद रखें। ऑलराइट, सो ये आर्टिकल्स आपको याद करना कभी-कभी जरूरी हो जाता है बिकॉज यहाँ से क्वेश्चन पूछे आते हैं। वेल, अगला पॉइंट यहाँ पर यह है कि ये जो हमारे इंडियन ऑडिट अकाउंट्स डिपार्टमेंट होता है उसको हेड करते हैं। और कई बार आपको पता होगा CAG ऑफिस में बेसिकली सिलेक्शन भी होते हैं। यदि आप एसएससी क्वालिफाई करें तो वहाँ पर जो क्लर्कियल पोस्ट होती है वो भी आपके एसएससी के थ्रू फिल की जाती है, तो ये भी आप याद रखें। हमारे पब्लिक पर्स के गार्जियन कहलाते हैं, है ना, that's also important point. Apart from that देखा जाए इनकी जो Duties है वो संविधान को अपहोल्ड करना और जो पार्लियामेंट बेसिकली, पार्लियामेंट को अकाउंटेबल कराना, बेसिकली फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो हमारा वित्तीय प्रशासन, प्रशासन होता है उसमें, uh, हमारी जो बेसिकली गवर्नमेंट होती है उसको अकाउंटेबल करना होता है। वेल, CAGI का नाम शायद आपने पहले कम सुना होगा, लेकिन, uh, एक बेहद महत्वपूर्ण नाम है विनोद राय का। विनोद राय जब CAGI बने उस समय आपको पता चला होगा he is one of the most important post. और इनको बनाने के बाद में आपने देखा होगा टू जी स्पेक्ट्रम स्कैम का खुलासा हुआ था जिसने गवर्नमेंट को सकते में डाल दिया था। इसलिए कह सकते हैं CAGI काफ़ी महत्वपूर्ण पोस्ट होती है, क्योंकि गवर्नमेंट के जो काम करने की शैली होती है उसकी ऑडिट करती है। तो कई बार ये चीज़ें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और बताती हैं गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट नहीं मतलब पार्लियामेंट को या अपनी रिपोर्ट में ये इस चीज़ को मेंशन करते हैं कि बेसिकली गवर्नमेंट ने जिस तरह से फंडों का, फंड्स का यूज़ किया है उसको किस तरह से बेहतर यूज़ किया जा सकता था और किस तरह से गवर्नमेंट को ज़्यादा फायदा हो सकता था, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात की जाती है। ऑलराइट, वेल देखा जाए CAG को अपॉइंट करते हैं भारत के राष्ट्रपति by warrant under his hand and seal. लेकिन कमाल की बात यह है कि ये काफ़ी सरप्राइजिंग है कि इनका अपॉइंटमेंट जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसकी रिकमेंडेशन के द्वारा होता है। भारत के राष्ट्रपति बेशक इनको अपॉइंट करते हैं, लेकिन रिकमेंडेशन जो है मंत्रिपरिषद की होती है। कोई ऐसी कम्युनिटी नहीं होती जिस कम्युनिटी में लीडर ऑफ अपोजिशन को हिस्सा मिले। कोई ऐसी कम्युनिटी नहीं होती जहां पे भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को हिस्सा मिले। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरमैन को अपॉइंट करने के लिए कमेटी होती है जहां पे लीडर अपोजिशन को भी एक रोल मिलता है। लोकपाल को अपॉइंट करने की कमेटी होती है जहां पर लीडर अपोजिशन है, साथ में, अ, मुख्य न्यायाधीश हैं, उन सभी को रोल मिलता है। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता। यहां पर नियंत्रक महालेखा परीक्षक का appointment directly president of India करते हैं। किसकी रिकमेंडेशन से? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मतलब मंत्रिपरिषद की रिकमेंडेशन से करते हैं। तो ये आप याद रखें। वेल, इनके टर्म की बात करें तो टर्म होता है छह साल का और पैंसठ साल जो भी पहले पूरा हो जाए, इट डिपेंड्स अपॉन दैट। अगला पॉइंट यहाँ पे देखा जाए, CAG और जो ऑडिट करते हैं, audit the accounts related to all expenditure, जितना भी एक्सपेंडिचर मतलब व्यय हुआ है, चाहे वो भारत की संचित निधि हो, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया हो, चाहे कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया हो, इन सभी करते हैं। Evenly consolidated fund of each state, हर एक राज्य का जो संचित निधि है उसकी भी ऑडिट करने का काम करते हैं। तो ये भी आप याद रखें। तो आप समझ सकते हैं CAG किसी राज्य का नहीं होता, राज्य की ऑडिट करने का काम भी नियंत्रक महालेखा परीक्षक करते हैं और इनकी रिपोर्ट ही राज्य की विधानसभा में रखी जाती है। तो ये भी आप याद रखें। वेल, देखा जाए तो कंटिजेंसी फंड का तो ऑडिट करते ही हैं, बट ऑब्वियस सी बात है, और पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया की भी ऑडिट करते हैं। वेल, देखा जाए तो आप लोग क्या कमेंट कर सकते हैं कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, आपको पता होना चाहिए कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया मतलब भारत की संचित निधि और पब्लिक अकाउंट, ये दोनों ही एक प्रकार से कॉन्स्टिट्यूशनल फंड कहलाते हैं। और जो कंटिजेंसी फंड है वो एक प्रकार का स्टैट्यूटरी फंड कहलाता है। क्या बता सकते हैं आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और पब्लिक अकाउंट किस आर्टिकल में मेंशन है? आप नीचे कमेंट करके बताएंगे तो काफी अच्छा होगा। वेल, CAG के ऑडिट की बात करें तो ट्रेडिंग है, मैन्युफैक्चरिंग है, प्रॉफिट लॉस, सारी चीजों की बैलेंस शीट तैयार करते हैं। और कमाल की बात यह है कि ये सारा का सारा जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स होते हैं उन सभी डिपार्टमेंट्स के ऑडिट तैयार करते हैं। और इन ऑडिट करने का मतलब यह है कि सारी जितना आपको पैसे मिला मतलब पैसा मिला और जितना आपने खर्च किया, जितनी ही बॉडीज होती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, जितने भी रेवेन्यूज आते हैं, राजस्व की प्राप्त होती है, उन सभी चीज़ों की ऑडिट करने का काम होते हैं। एवनली जो गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं उनकी ऑडिट करने का भी काम करते हैं। लेकिन कमाल की बात यह है कि यहाँ पर ऑडिट करते वक्त कुछ चीज़ों की ऑडिट नहीं करते। जैसे बात करें, यदि बात करें हम, अ, आईओसीएल की बात करें, आईओसीएल की ऑडिट करते हैं नो डाउट, एचपीसीएल की ऑडिट करते हैं, गवर्नमेंट के जितनी भी पीएसयूज हैं उनकी ऑडिट करने का काम करते हैं। लेकिन कुछ ऑर्गेनाइजेशन जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, इसकी ऑडिट नहीं करते, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ऑडिट नहीं करते, एलआईसी की ऑडिट नहीं करते। तो कुछ ऐसी बॉडी है जिसकी ऑडिट CAGI नहीं करते, तो ये भी आप लोग याद रखें। इनके ऑडिट इंडिपेंडेंट ऑडिटर के द्वारा किया जाता है और डायरेक्टली अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं, तो ये भी आप याद रखें। This also important. वेल, देखा जाए तो जितने भी नेट प्रोसीड्स ऑफ टैक्सेस हैं, Duties हैं, उन सभी को सर्टिफाई करते हैं। Certificate is final on the matter. इनके सर्टिफिकेट काफी इंपॉर्टेंट होते हैं।
वेल, देखा जाए तो भारत में CAGI का जो काम होता है, कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया काम होता है, वो बेसिकली कंट्रोलर काम कम करते हैं, वो बेसिकली ऑडिटर जनरल काम करते हैं। क्यों मैं बोल रहा हूं आपको ऐसे? क्योंकि ब्रिटेन की बात करें तो वहां पे कंट्रोलर का काम भी करते हैं, मतलब ब्रिटेन में यदि कोई फंड आपको निकालना है तो CAG के सिग्नेचर के बाद ही होता है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं होता। भारत में मेनली इनका काम होता है ऑडिटर जनरल का, मतलब जब कोई काम हो चुका होता है, पैसा अलॉट हो चुका होता है, पैसा खर्च हो चुका होता है, उसके बाद ही ऑडिट करते हैं और एक प्रकार से कह सकते हैं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट को तैयार करते हैं। वेल, देखा जाए तो ये स्टेट हो या राज्य हो, सेंटर हो या राज्य हो, केंद्र हो या राज्य हो, उन सभी को ऑडिट करते हैं और उसकी रिपोर्ट रिस्पेक्टिवली, से केंद्र की बात करें तो प्रेसिडेंट को सौंपते हैं, राज्य की बात करें तो गवर्नर को सौंपते हैं, और बाद में जो प्रेसिडेंट हैं वो अपनी इस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में टेबल करते हैं और जो गवर्नर होते हैं मतलब राज्यपाल, वो उस रिपोर्ट को कहाँ रखते हैं, विधानसभा में रखते हैं। तीन प्रकार के ऑडिट की रिपोर्ट करते हैं, ऑडिट तीन प्रकार की रिपोर्ट की ऑडिट करते हैं। पहला अप्रोप्रिएशन अकाउंट का, दूसरा फाइनेंस अकाउंट का और तीसरा पब्लिक अंडरटेकिंग का। ये तीनों चीजों के अंडर, तीनों चीजों की ऑडिट करते हैं ये, तो ये आप याद रखें। तीन ऑडिट रिपोर्ट्स को तैयार करते हैं, तो ये आप याद रखें। वेल, CAG और psc का काफी महत्वपूर्ण रिलेशन है। पब्लिक अकाउंट कमेटी, इसे बोलते हैं लोक लेखा समिति। पब्लिक अकाउंट कमेटी इसे बोलते हैं लोक लेखा समिति। पार्लियामेंट के अंदर एक बेहद इंपॉर्टेंट कमेटी है। देखा जाए तो ये कमेटी, इसमें, इस कमेटी में आपको याद होगा कि इसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों का हिस्सा होता है और कुल 22 मेंबर होते हैं, जिससे 15 होते हैं लोकसभा से और 7 होते हैं राज्यसभा से। वेल, लोक लेखा समिति की बात करें तो लोक लेखा समिति का इन्हें गाइड फ्रेंड फिलोसफर बोला जाता है। क्यों? क्योंकि CAG की जो रिकमेंडेशन होती है और CAG की जो गाइडेंस होती है वो केवल और केवल पार्लियामेंट की एक ही कमेटी होती है, जो वित्तीय समिति होती है, जिसका नाम है पब्लिक अकाउंट कमेटी, जो कि one of the most important committee है, उसका उसको ये अपने रिकमेंडेशन या गाइडेंस देते हैं। वेल, पब्लिक अकाउंट कमेटी की बात करें तो लोक लेखा समिति का कार्यकाल से केवल एक साल का होता है, मतलब एक बार में एक साल की काम करते हैं और हर साल अलग-अलग इलेक्शन होता है। 2020 की बात करें तो आपको पता होगा Adhir Ranjan Chowdhury public account committee के चेयरमैन बनाए गए। लोक लेखा समिति की एक ये भी इंटरेस्टिंग पॉइंट है, यहाँ पर जो चेयरमैन बनते हैं वो हमेशा अपोजिशन पार्टी से बनते हैं, तो ये भी आप याद रखें। तो कई सारे और भी काम दिए जाते हैं CAG को, वो डिपेंड करता है कि जो प्रेसिडेंट कौन-कौन से काम देना चाहते हैं, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन CAG का जो काम होता है बेसिकली ये बताना होता है पार्लियामेंट को कि गवर्नमेंट ने जो एक्सपेंडिचर किया है, जो व्यय किया है, वो सही तरीके से नहीं किया है, या पब्लिक मनी जो है, जो जनता के जो पैसे हैं उसको किस तरह से उसका दुरुपयोग किया है, इन सभी चीजों के बारे में पार्लियामेंट मतलब संसद को अवगत कराना इनका मेन काम होता है, तो ये आप याद रखें। वेल, CAG की बात करें, सिक्योरिटी ऑफ Tenure दिया गया है, मतलब उनको आसानी से नहीं हटाया सकता, अपॉइंटमेंट तो आसानी से होता है लेकिन Removal जो है काफी डिफिकल्ट होता है।
मतलब राष्ट्रपति इनको कभी भी हटा नहीं सकते, मतलब इनको वैसे हटा सकते हैं जैसे सुप्रीम कोर्ट जज को हटाते हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट जज को हटाते हैं, भारत के सुप्रीम कोर्ट मतलब भारत के उच्चतम न्यायालय के जज को जैसे हटाया जाता है, ठीक वैसे ही Removal आपका भी होता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। इवनली इनकी Salary भी सुप्रीम कोर्ट जज के बराबर होती है और वो कितनी होती है, दैट्स 2.5 लाख, 2.5 लाख Salary होती है, तो ये भी आप याद रखें, दिस आल्सो इंपॉर्टेंट। दोबारा दूसरा पॉइंट ये है कि ये फर्दर ऑफिस में नहीं अपॉइंट किया सकते, मतलब रीअपॉइंटमेंट इनका नहीं होता, और रिटायर होने के बाद में government of India government of state के अंडर में काम नहीं कर सकते, तो ये भी आप याद रखें। Well, government of India government of state के अंदर जब काम करने की बात करते हैं तो ये सुप्रीम कोर्ट जज भी नहीं कर सकते, लेकिन क्वेश्चन ये बनता है कौन सी पोस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में काम करती है, कौन सी पोस्ट गवर्नमेंट ऑफ स्टेट के अंडर में काम नहीं करती। You should know about that thing. याद रखें, प्रेसिडेंट हैं, गवर्नर हैं, लोकसभा के मेंबर हैं, राज्यसभा के मेंबर हैं, विधायक बन जाए, सांसद बन जाए, तो ये government of India government of state के अंडर में नहीं आते। क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट जजेस को या CGI को, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को वक्त वक्त पे गवर्नर बनाया गया है डिफरेंट डिफरेंट राज्यों का। इवनली अभी हाल ही में आपने देखा होगा जस्टिस दीपक मिश्रा को अपॉइंट किया गया, नॉमिनेट किया गया राज्यसभा का member as a member of parliament. तो ये चीज़ें जो पोस्ट होती हैं government of India government of state के अंडर में नहीं आती, तो ये भी आप याद रखें। वेल, देखा जाए इनकी Salary डिस्कस किया था हमने, पार्लियामेंट डिसाइड करती है, लेकिन प्रेजेंटली देखा जाए सुप्रीम कोर्ट जज के बाद Salary डिफाइन की गई है, मतलब 2.5 लाख डिफाइन की गई है। यह है सुप्रीम कोर्ट जज की Salary. सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की Salary कितनी है बता सकते हैं आप लोग कमेंट करके, प्लीज कमेंट दिस डाउन। देखा जाए इनकी Salary और बाकी जो राइट्स हैं वो इनके टर्म के टाइम में, अ, बेसिकली कम नहीं किया सकते। और कमाल की बात है कि इनके रिटायरमेंट के बाद भी इनकी पेंशन कम नहीं की जा सकती, ये भी सिक्योरिटी ऑफ Tenure मिलता है, तो ये भी आप याद रखें। वेल, देखा जाए तो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस जो होते हैं CAG ऑफिस के, उसमें जो सैलरीज है, अलाउंसेज हैं, पेंशन हैं, वो सारे के सारे जो हैं भारत की संचित निधि से आते हैं, इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसलिए यहाँ पर आप इसको कम नहीं कर सकते, ये भी आप याद रखें। It comes from consolidated fund of India. Alright, तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है CAGI के बारे में। तो CAGI काफी महत्वपूर्ण पोस्ट है, बहुत कुछ डिस्कस करना है, लेकिन फिलहाल टाइम इज गेटिंग ओवर, तो आज के वीडियो के लिए फिलहाल इतना ही। आपके पास यदि कोई डाउट है CAGI के रिकॉर्डिंग तो please comment this down, definitely I will read your comments and rectify it. फिलहाल आज के लिए इतना ही। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए thank you so much. Do not forget to hit the like button, do not forget to subscribe the channel and do not forget to comment below. And यदि हो सके तो अपने दोस्तों के लिए शेयर कर सकते हैं जो आपके बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं, you can share them. That's all for now. Thank you so much. Bye bye. Take care. Have a wonderful day ahead. Keep moving forward and thank you so much to all of you. Take care. Thank you so much.